Hey, this is Gulfraz Ahmad and welcome back to my channel. So आज की वीडियो में जो है हम सीखेंगे rectangular Grid Tool और Polar Grid Tool. ये दोनों टूल्स को जो है हमने लास्ट वीडियो में ही कवर किया था, बट बहुत ही बेसिक था। सो, मुझे ये महसूस हुई कि मैं थोड़ा और एडवांस आपको जो है इसका इन डेप्थ ट्यूटोरियल दूं। सो, इससे क्या होगा कि आपको नेक्स्ट जब आप लोगो डिजाइनिंग करोगे तो इसमें जो है काफी आपको जो है हेल्पफुल ये होगी। सो, बिना टाइम को वेस्ट किए हुए जो है सीधा अपनी स्क्रीन के ऊपर चलते हैं। सो, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और आज हम जो है देखेंगे Polar Grid Tool और rectangular grid tool. So rectangular grid tool जो है मैंने पिछली वीडियो में बताया था और दोनों ऑलमोस्ट जो है मैंने बताया था, बट पोलार की कुछ चीज़ें जो है लाइक छूट गई थी। सो, मुझे महसूस हुई कि वो चीज़ें जो है आपको बतानी चाहिए। तो चलिए देखते हैं स्क्रीन के ऊपर। सो, यहाँ पे जो है आपका rectangular grid tool and polar grid tool, ठीक है, दो है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं Rectangular Grid Tool को। सो, मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि आप अगर ग्रिड को यानी कि आपको अगर ये पकड़ के रखना है माउस को एंड यहाँ पे अगर आप एरो की देते हो तो यहाँ पे आपका रो एंड कॉलम जो है यू आ, जो है वो लाइक ऐड होते जाती है, ठीक है। तो ये हम जो है यहाँ पे छोड़ देते हैं एंड यहाँ पे इसका जो है हम कलर जो है कोई भी एक चूज कर लेंगे, ठीक है, ताकि ये जो है बहुत ज़्यादा जो है विजिबल हो और इसकी जो है स्ट्रोक को जो है हम थोड़ा कम करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे ऑब्जेक्ट में जाना है, ऑब्जेक्ट में जाने के बाद हमें जो है यहाँ पे लॉक एंड सिलेक्शन, तो ये हमारा ग्रिड जो है ये लॉक हो गया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि देखिए एक तो हम जो है शेप टूल जो हमारा है यानी कि रेक्टेंगुलर टूल है या फिर एलिप्स टूल है, कोई भी टूल्स है। अब जब भी आप ड्रॉ करते हो तो देखिए मैं यहाँ पे सपोज एक यहाँ पे किया और यहाँ से जहां भी ले जाना चाहा तो एक पर्टिकुलर जो है ना प्रोपोर्शन में वो मेरा ड्रॉ हो रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है हम आ, समझ लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम पेन टूल लेंगे, ठीक है। पेन टूल लेने के बाद जो है हम यहाँ पे कुछ भी एक ड्रॉ करते हैं जस्ट रैंडमली, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे इस तरीके से हम जो है एंड यहाँ पे, ठीक है। आप देख सकते हो कि एक ये ड्रॉ हो रही है, ठीक है। अब इसको आप जो है अपने हिसाब से जो है ना चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको इस तरीके से जो है ड्रॉ किया, ठीक है। एंड इसके आ, कलर को हम चेंज करेंगे यहाँ पे एंड यहाँ पे स्ट्रोक थोड़ा बड़ा करेंगे। तो आप देख सकते हो ये एक जो है हमारा आ, शेप आ गया है। अब इसको आप जो है लोगो की तरह भी यूज कर सकते हो या फिर जो है आप कोई भी एक तरीके का जो है शेप आप जो है क्रिएट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो काफ़ी बहुत ही ब्यूटीफुल सा, बहुत ही अच्छा सा जो है एक शेप मुझे बना के दे दिया, ठीक है। सो बेसिकली मेरा आज का जो मेन है वो है हमारा जो है पोलार ग्रिड टूल्स को आपको समझाना। सो ये हमारा यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा Polar Grid Tool. ये बेसिकली काफ़ी लाइक यूनिक वे में आप इसको यूज़ कर सकते हो। सेम एज वो यहाँ पे जो है हम एक स्ट्रोक लेंगे, कोई भी कलर जो है चूज करेंगे और उसको वैसे ही रहने देंगे। एंड थोड़ा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि ताकि आपको जो है ये अच्छी जो है विजिबिलिटी दे पाए। सो, मैं यहाँ पे जो है इसको बड़ा करता हूँ, ऑब्जेक्ट में जाऊँगा एंड यहाँ पे हम जो है इसको लॉक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक काम कर सकते हो कि एक आपका यहाँ पे जो है शेप बिल्डर टूल लोगे, ठीक है, और उसके बाद यहाँ से आप जो है ड्रॉ कर सकते हो। बट आप देख रहे हो कि यहाँ पे नहीं हो रहा है। रीजन यहाँ पे क्या है कि मैंने यहाँ पे इसको जो है लाइक लॉक किया हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले तो अनलॉक करेंगे, यहाँ पे शेप बिल्डर में हम जाएंगे फिर से, और आप देख सकते हो स्क्रीन पे एक काफी अच्छा जो है ना इफेक्ट दे रही है। तो हम जस्ट यहाँ पे इस तरीके से जो है चलाएंगे। आ, मैं यहाँ पे एक कलर मैं चूज कर लेता हूँ, चलिए ब्लैक कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको जो है ना अच्छा एक फील दे पाए। तो आप देख सकते हो इस तरीके से। फिर मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि इस वाले पोर्शन में आ जाए एंड यहाँ पे इस वाले पोर्शन में मेरा एक आ जाए एंड यहाँ से हम जो है क्या करना है, ये वाले पोर्शन में हमें एक ले लेना है, या फिर ऐसा कर सकते हैं ये वाले पोर्शन में हम ले लिया, ठीक है। एंड यहाँ पे हम ऑब्वियसली यहाँ पे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो किस तरीके का एक इफेक्ट है। तो चलिए इतना ही हम रखते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो किस तरीके का एक जो है इफेक्ट हमें बना के दे रही है, ठीक है। अब मान के चलिए यहाँ पे हम स्ट्रोक को हटा देते हैं। काफ़ी एक जो है यूनिक सा जो है, मैं जस्ट रफली आपको बत, लाइक सिखाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे कोई भी जो है ये नहीं करके दिखा रहा हूँ आपको। चलिए एक मैं करके एक्चुअली दिखा देता हूँ आपको, सो एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हो पाएगी। सो यहाँ पे हम जो है इसको इस तरीके से जो है लोगो डिजाइनिंग में हम यूज़ करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मेरा ये पोर्शन मुझे लेना है, ठीक है, एंड ये वाला पोर्शन लेना है। सो इस तरीके से हम जो है शेप बिल्डर से एक शेप बनाते चले जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हो कि एक डार्ट टाइप की जो है आ, एक जो है फील दे रही है। आप देख सकते हो काफी अच्छा जो है कि स्मूथ वे में जो है, अगर यही आप जो है लाइक शेप्स वाली जो टूल्स है उससे भी कर सकते हो, बट ये आपको जो है काफी एक अच्छा जो है ना पर्सपेक्टिव दे देती है, काफी एक अच्छा जो है ग्रिड सिस्टम देती है। सो I hope कि ये जो है कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गई होगी। ज़्यादा बड़ा करने का कोई मकसद नहीं है हमारा वीडियो का, आप जस्ट प्रैक्टिस करो इसको, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे तो ये जो है सारी कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाएगी। सो इस वीडियो को जो है यहीं पर रैप अप करता हूँ।
सो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर करें और कमेंट करके हमें बताएं अगर कोई डाउट आपके मन में अभी भी है तो। एंड अगर आपने जो है सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर दे। इस वीडियो को जो है मैं यहीं पर रैप अप करता हूँ। फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ। सो तब तक के लिए अलविदा।